हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Raje study में। आज हम लोग political science राजनीतिक शास्त्र का दूसरा क्वेश्चन देखेंगे। इससे पहले ने हम लोगों ने एक क्वेश्चन देख चुके थे। आज हम लोग ये जानेंगे कि भारत में किस तरह की जातिगत असमानताएं जारी है, उसके बारे में हमको जानना है कि हमारे देश में तो बहुत सारे जातिगत असमानताएं फैली हुई, उसी के बारे में हमको जानना है। पहला क्वेश्चन मेरा ये था कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है कैसे, उसका दो हमने नियम लिखे थे, दो प्रावधान के बारे में जाने थे, क्योंकि हमारा देश क्या है, एक धर्मनिरपेक्ष देश है और इसमें क्या है, जाति के आधार पे, मतलब जाति में कौन सी असमानताएं फैली है उसके बारे में हमको इसको इस क्वेश्चन में हमको जानकारी चाहिए और यही मेरा क्वेश्चन है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले ये जानते हैं कि यह कितने नंबर के आते हैं। मतलब इसमें political science से आपको पंद्रह से बीस नंबर का आप पूछे जाते हैं, तो तो पंद्रह से बीस नंबर के पूछे जाते हैं, तो उसी ढंग से हम लोग क्वेश्चन का भी डिस्कस करेंगे। और यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। चलिए देखते हैं, हम अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मेरा क्वेश्चन है कि भारत में किस तरह की जातिगत असमानताएं जारी है, स्पष्ट करें, उसको विस्तार से हमको बताना है। लॉन्ग क्वेश्चन में है तो हम ज़्यादा शब्दों में लिखने का प्रयास करेंगे। भारत में श्रम विभाजन के आधार पर जातिगत असमानताएं जारी है। श्रम विभाजन क्या हुआ? श्रम का मतलब हुआ काम करने के आधार पर क्या है, जातिगत असमानताएं जारी है। जैसे क्या होता था कि धोबी है तो कपड़ा साफ करेंगे, यानी कि ये लोहार है तो वो क्या है कि मतलब लोहार का क्या काम होता है कि जो भी मतलब हमारे कृषि से रिलेटेड औजार होता है उसको क्या करते हैं, तैयार करते हैं। सोनार हो गया तो सोना रिलेटेड काम करते हैं। तो उस तरह से भी क्या है कि हमारे समाज में जातिगत असमानताएं जारी है। उसके बाद है कि भारत की तरह दूसरे देश में पेशे के आधार पर वंशा वंशानुगत है, मतलब दूसरे देश में भी वैसे ही है, पेशे के आधार पर काम करने के आधार पर ही वंशानुगत, मतलब एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक आते चले जा रहे हैं। उसके बाद है पेशा एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक स्वतः चले जाता है, मतलब कोई भी पेशा है तो वह एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक स्वतः चले जाते हैं। जैसे कोई मतलब कोई काम कर रहा है, जैसे कोई कुम्हार का कुम्हार है तो वो मतलब मिट्टी का बर्तन बना रहा है, उसका बेटा आएगा तो हो सकता है वो भी मिट्टी का बर्तन बनाएगा, वैसे चलते जाते रहता। कोई ऐसा होता है कि नहीं दूसरे दूसरे अपना प्रोफेशन मतलब दूसरा पेशा भी अपना लेते हैं, लेकिन जनरली वही होता है कि एक पेशे से दूसरे पेशे में पीढ़ी से पीढ़ी, एक पेशा से दूसरा पेशा चलते स्वतः चलते चला कि वो उसके पास मतलब हुनर होता ही है। तो अगर कोई दूसरा रोजगार नहीं मिलता है तो वह क्या करता है, अपना ही हुनर उसी पे वह काम करते हैं। उसके बाद है कि सामुदायिक व्यवस्था की जातिगत रूप ले लेती है। एक समुदाय क्या होता है, जातिगत व्यवस्था का रूप ले लेता है। मतलब जो भी समुदाय का तो वह क्या होता है, एक मतलब जहाँ पे बहुत सारे लोग हैं तो वो मिल जाएगा। जैसे कुम्हार का एक बहुत सारा जनसंख्या वाला एक माहौल है, वहाँ बहुत सारे लोग हैं तो वो पूरा मिल जाएगा तो वह क्या है, एक समुदाय बन जाता है। वही क्या होता है, एक जाति के रूप ले लेता है। यह व्यवस्था जब अस्थाई हो जाता है, मतलब यह व्यवस्था मतलब जब अस्थाई हो जाता है पीढ़ी दर पीढ़ी, तब यह श्रम विभाजन का अतिवादी रूप कहलाता है। तो उसी को हम क्या कहते हैं, श्रम विभाजन का अतिवादी रूप कहते हैं। इनके बेटे बेटियाँ की शादी आपस में उसी समुदाय में होते हैं। मतलब जनरली हम लोग भी देखते हैं कि जब शादी करने लगता है तो उसी बिरादरी, उसी कास्ट, उसी में देखते हैं, उसी समुदाय के लोगों में मतलब अपने बेटा बेटी के अरेंज मैरिज जब होते हैं तो करवाते हैं। इस तरह से पेशा के आधार पर ही क्या होता है कि धीरे धीरे एक समुदाय बनता है, उससे एक जाति बन जाता है और उसी में क्या होता है कि अपना मतलब शादी भी एक एक समुदाय मतलब एक जाति से उसी जाति में मतलब अपने बेटी बेटी के शादी करते हैं। इस प्रकार की भारत में जातिगत असमानताएँ जारी है। इस तरह से हमारे मतलब भारत में क्या है, जातिगत असमानताएँ जारी है। अब धीरे धीरे ये सब थोड़ा सा रिलीफ मिल रहा है, थोड़ा थोड़ा जातिगत असमानताएँ दूर हो रहा है, लेकिन फिर भी अभी भी हमारे देश में जातिगत असमानताएँ बहुत सारे हैं। तो उन सभी को अब धीरे धीरे सरकार भी पहल कर रहे हैं और हम लोग को भी पहल करना चाहिए कि जातिगत असमानताएँ को दूर करने के लिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, हम नेक्स्ट देखेंगे अगला क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you, thank you for watching. तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं और शाम में आपको मतलब सुबह वाला में आपको ऑब्जेक्टिव का सीरीज मिल जाता है। जैसे कि हमने जो भी अध्याय पढ़ा चुके हैं अभी तक उसका हम क्या करते हैं ऑब्जेक्टिव भी पढ़ाते हैं, क्योंकि अब एग्जाम बहुत नज़दीक आ गया है तो आपको ऑब्जेक्टिव भी अब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऑब्जेक्टिव भी आपके लिए मतलब ऑलरेडी मतलब हम बना के रखे हुए हैं और सब टॉपिक का टॉपिक वाइज आपको बताते हैं। तो चलिए रहने देते हैं आज के लिए इतना ही और आगे वाला वीडियो में हम इससे आगे कंटिन्यू करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो चलिए thank you, thank you for watching.